हलो फ्रेंज वेल्कम टो टिके स्टडी दोस्तों आज हम डिस्कुस करेंगे नॉवंबर मंद के करन्ट अफेर्स के मोस्ट इंपॉर्टन्ट कोशन जो कि आपके आने वाली किसी भी एक्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टन्ट है चाहे रेल्वे हो एससी हो या फिर बैंक काफी ज्यादा इंपॉर्टन्ट सेशन आपके एक्जाम के लिए तो आप लोग जरूर सेशन को बुरा देखेगा और अगर आप चैनल पर नहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अगर आपको प्रिव डाउसर इस ऑप्शन सी मुंबई इंडियंस आइप्याल 2020 मुंबई इंडियंस ने डिल्ली कैपिटल को हरा कर जिता है और मुंबई इंडियंस का ये 5th आईप्याल टाइटल है ठीक है काफी इंपॉर्टन कोशन है नेक्स्ट कोशन है इंडिया से फॉर्स्ट सोलर पावर् केरला के वेली में इनाउगरेट की गई ठीक है और केरला के से यम पिनरेई विजयन है यह विचेज आप लोग ध्यान में रखेगा next question है who won US presidential election? та answer is option D Joe Biden Joe Biden बने है USA के नई president Biden US के 46th president है और Kamala Harris बनी है first woman vice president of US काफी important question है next question है which state was declared as best governed state in the country? the answer is option B Kerala नेक्स्ट कोशन इस राश्टिय एक्ता दिवस वस सेलिब्रेटेटेड उन विच बर्थ अनिवर्षिर आप सर्दार वल्लभाई पतेल राश्टिय एक्ता दिवस 31 अक्टूबर को मनाया जाता है यह भी आप लोग ध्यान में रखेगा नेक्स्ट कोशन इस फूस ऑटोबाइग्राफिय इस दबुक आयम नों मसिह द आंसर इस अप्शन बी सोनु सूदू मेश्ट कोशन इस विच पैंक पार्टनर विध प्ते यम् त लौंच कॉन्टेक्लेस क्रेडिट काड़्ड आंसर इस ओप्शन सी एस एजबी आए रिसेंटली तेजपूर लीची गौट जीया टैक बिलॉंग स्टू विच स्टेजपूर लीची को मिला है जीया टैक ठीक है अक्सर जीया टैक से कोश्चन एक्जाम में पूछता है तो आप लोग इसको अच्छे से ध्यान में रखेगा नेक्स्ट कोशन एज विच नेशन्स आर्मी लांच इंडिजिनियर्स मोबाल अप्लिकेशन सई धा आट आञेर इस ऑ्पशूर किया है अपी इंपर्टन कोशन है फेने ब्रिज इस कनेक्टिंग इंडिया विछ कंफ्री दा आंशर इस ओप्शन सी बंगलादेश फेने ब्रिज की लेंथ 1.8 किलोमेटर है और यह कनेक करेगा इंडिया और बंगलादेश को काफी इंपोर्टन कोशन है विछ और गनाजैशन है इंडिया अपन्ना टाइकर रिसर्फेर है। हाली में यूसक्य मठाप्रदेश के पन्ना टाइकर रिसर्फर को इंकलिट किया है और रांप्रीज कुछल सेलेनाथ 1.9 नियॉक्ट Gian राफेल इंडिया ने रिसीव किया है सेकंड बैच ओफ राफेल फाइटर जेट और यह जाम नगर गुजरात में अराइव किया है यह बिचिज आप लोग ध्यान में रखियेगा और उन्हें शुगीब बैन बुक के लिए इस अवाइट से सनमानित किया गया है ठीक है और लुकास रिजनेवेल ने इंटरनेशनल बुक प्राइज जीता है यह बिचिज आप लोग ध्यान में रखियेगा ठीक है और उन्हें The Discomfort of Evening यह बुक के लिए इस अवाइट से सनमानित किया गया ठीक है काफी इंपॉर्टन कोशन है दोनों भी CGI बोबडे इनागरेटेड इंडियास फर्स ए-resource सेंटर नाय काउशल इन विच सेटी दा अंसर इस ऑप्शन दी नाकपूर और अनुपम खेर जी ने लेसन लाइफ टॉट मी अन्नोइनली बुक भी लिखिय है यह विच आप लोग ध्यान में रखेगा इंडियन आर्मी चिफ फॉज मेट ऑनरेरी जनरल अफ विच नेशन्स आर्मी दांसर इस ऑप्शन सी नेपाल और इंडियन आर्मी चिफ मनुझ मुकुन नर्माने जी है यह विच आप लोग ध्यान में रखेगा नैशनल एजुकेशन दे बिइंग अब्ज़र्ड अनली ओन विच देट दांसर इस ऑप्शन दी 11 नोवंबर और नैशनल एजुकेशन दे मौलाना अब्दुलकलाम आजाद जी के बर्थ अनिवर्सरी प्र मनाया जाता है यह विच आप लोग धान में रखेगा विच कंट्री फॉर्मली विद्डर विधर्ण फ्रम इट्स पारिष ख्लाइम अकॉर्ट दांसर इस ऑप्शन दी उनिटे इस विच पुब्लिक ट्रांसपर सर्विस हाज लॉंच मेरी सहली इनिशिटीव और सेकूरिट दांसर इस ऑप्शन है इनियन रेल्वेज इनियन इस ने इंट्रिजूस किया है मेरी सहली इनिशिटीव तो प्रोवाइड सेफ्टी और सेकूरिटी तो विमन पैसेंजर दूरिंग ट्रें जर्नी काफी इंपोर्टन कोशन है विच स्टेट ग्रांटेट परसंट वेहिकल टैक्स वेवियर तू लेक्रिकल वेहिकल दांसर इ विच नेशन लांच जॉन नवाल एक्साइज कारट 2020 दांसर जॉप्शन सी युएस तर फिरस्ट एंट संडल्वूड मूजियम है इन विच सीटी दांसर जॉप्शन दी मैसूर नेक्स क्वेशन इस विच स्टेटी अफेक्टेट बाइस साइक्लों निवार दांसर जॉप मुंबए और गुजरात कोस्त पर हिट किया था ये बिच झाफ जबत द्यान में रखेगा वर दिट इंद्यास फिर्स तैयर पार्क इस तू चमब दांसर जॉप्शन सी वेस्ट बेंगोल विच कंपनी वस नेम्ड टाइज बागीर दांसर जॉप्शन ऐ इंडिया दान्सरी जीओ रेसेंटल नवी फिछ कंट्री लांच फिफ्ट स्कॉर्पिन सब्मरीन नेम्ट वागिर दान्सरी जीओ Constitution Day is celebrated on which date? दान्सरी जीओ 26th November Airport Authority of India handed over Lucknow Airport to which group? दान्सरी जीओ अधानी Group International Children's Peace Prize 2020 was given to दान्सरी जीओ ऑप्षन है सादत रह्मान 2020 का International Children's Peace Prize बंगलादिश के सादत रह्मान को जिया गया उन्होंने एक Mobile App बनाया है Cyber Teens to Stop Cyber Bullying ठीके काफ़ इंपॉर्टन कोशन है यहिए प्रफन गोनी ही छिता रहरों जीके है दान्सरी एफषन C, Philippines पिलिपीन वीपूर्टन कोशने को प्रवाँ 가요 इस सुटत nights locks जीओ को शुटन में एन्सरी खीन है कि अधर फिल्वी विन बुक ओन कोई 19 दान्सर इस ऑफिन ए रंडीप गुलेरिया विच कंपनी लॉंच रुपे फेस्टिव कार्निवल दान्सर इस ऑफिन C NPCI and the full form of NPCI is national payment corporation of India okay World tsunami awareness day is being observed annually on which date dancer is option D 5th November who was elected the new chairman of international cricket council dancer is option A Greg Barclay Greg Barclay बने है new chairman of ICC और ICC का headquarter दुबई में है यह बिचीज आप लोग धान में रखेगा नितिश कुमार तुक ओथ as chief minister of Bihar for which turn dancer is option C 7th हाली में बिहार में election हुआ और वहाँ पे इंडिया ने सरकार बनाई है नितिश कुमार ने साथ भी बार शपतली है मुख्यमंत्रिपत की काफी important question है इंदिरा प्रिया दर्शनी nature safari was launched in which state dancer is option C 36 this girl next question is who took oath as the deputy chief minister of Bihar the answer is option D both A and B that is Tarkishore Prasad and Renu Devi election commission of India appointed which actor as the state icon of Punjab the answer is option D Sonu Sud national Ayurveda day is being observed on the answer is option D 13th November 5th national Ayurveda day 13 November go celebrate किया गया और इस बार इसकी थीम थी Ayurveda for COVID-19 pandemic काफी important है कि एशिया फर्स्ट सोलर पावर टेक्स्टाइल मिल इस बिंग बिल्ट इन विच स्टेट दांसर इस उप्शन भी महाराश एशिया की फर्स्ट सोलर पावर टेक्स्टाइल महाराश के परवनी डिस्ट्रिक में बनाई गई है ठीके काफी important question है कॉप 26 is scheduled to take in which country दांसर इस उप्शन है United Kingdom who is the author of the novel The Last Queen दांसर इस उप्शन दी चित्रा बैनर जी which state is going to host international bird festival दांसर इस उप्शन भी उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश का गोरगपुर होस्ट करेगा international bird festival ठीके what is India's latest FIFA ranking दांसर इस उप्शन C 104 भारत की current FIFA ranking 104 है और Belgium top team है इस ranking में ठीक है काफी important question है which two lake were included in the list of global रामसर साइट recently दांसर इस उप्शन ए लोनार लेक एंड सूर सरुवर लेक हाली में लोनार लेक जो की महराश्र के बुल्धाना में है और सूर सरुवर जिसे कीथम लेक के नाम से भी जाना जाता है ठीक है इन्हें include किया गया है रामसर साइट्स लिस्ट में ठीक है काफी important question है which state government constituted cow cabinet to conserve cows दांसर इस option C Madhya Pradesh which country declared climate emergency to combat global warming दांसर इस उप्शन ए छपान whose autobiography is the recently published book a promise land दांसर इस उप्शन A Barack Obama world first tram library for children was launched in which state दांसर इस उप्शन D West Bengal world की first tram library को launch किया गया है West Bengal की capital Kolkata में ठीक है काफी important question है who has won children climate prize 2020 दांसर इस उप्शन C Vinisha Umashankar which country will ban sales of petrol and diesel car by 2030 दांसर इस उप्शन इस उप्शन है India's first cow hospital has been inaugurated in which state दांसर इस option B awesome what is India's rank in bravery risk index दांसर इस उप्शन C 77 which word named as word of the year 2020 in Cambridge dictionary दांसर इस उप्शन भी कॉरंटाइं recently which ministry has launched deep ocean mission दांसर इस उप्शन C Ministry of Earth Sciences National Children's Day is being celebrated on दांसर इस उप्शन है 14th November National Children's Day 14th November को celebrate किया जाता है फिर्स्ट प्राइम मिनिस्टर पंडिज जवालनाल नहिरू जी के birth anniversary पेटी के काफिंपॉर्टन कोशन है which short film has included for Oscar nomination दांसर इस उप्शन C नटखट which state government added fish nutrition to अंगनवारी diet chart दांसर इस उप्शन C ओडिशा who is the author of the book Bye Bye Corona दांसर इस उप्शन A Dr. Pradeep Shrivastava where did the navies of India, USA, Japan and Australia begin मालाबार नवाल exercise दांसर इस उप्शन D B of Bengal मालाबार नवाल exercise इंडिया, USA और जपान की बीच होता है और इस बार Australia ने भी इसमें participate किया है ठीक है काफिंपॉर्ट कोशन है Hariharan won JC Daniel Award for lifetime contribution in which cinema दांसर इस उप्शन B, Maliyalam where is the Cherry Blossom Festival celebrated annually दांसर इस उप्शन C, Meghalay Cherry Blossom Festival हर साल Meghalay में celebrate किया जाता है Meghalay की capital Shilong है और Meghalay के CM Conrad Sangma है ये बीचीज आप लोग धान में रखेगा Ayodhya Airport in Uttar Pradesh is set to be renamed as Dancer's Option D, Mariyada Purushattam Shri Ram Airport where did India's first seaplane service start Dancer's Option B, Gujarat Who has won ATP Tour Final 2020, Dancer's Option A, Daniel Medvedev Daniel Medvedev ने जीता है ATP Tour Final 2020 और Dominic Thiam ने US Open title जीता है ये विचेज आप लोग ध्यान में रखेगा National Science Festival 2020 being hosted in which state, Dancer's Option A, Tripura Who won JCB Prize for Literature, Dancer's Option B, S, Harish New species of mushroom that emits bright light and dark was founded in which state, Dancer's Option B, Meghalay Which Indian program won 48th International Emmy Award 2020, Dancer's Option A, Delhi Climb Union government has extended the tenure of ED director by one year, who is the director of ED, Dancer's Option D, Sanjay Kumar Mishra Sanjay Kumar Mishra, ED director, ED का full form भी आपके exam के लिए important है, ED का full form है Enforcement Directorate, ये विचेज आप लोग धान में रखेगा और प्रदिप कुमार जोशी, UPSC के चेर्मन है, सुनिल अरोरा, Chief Election Commissioner है ठीक है, और रिशुकुमार शुकला, CBI के चेर्मन है, ये विचेज आप लोग धार में रखेगा, ठीक है, काफी important है विच गवर्मनेंट लांच, G1 से वायप फर COVID-19 पेशंट, दानसरी आप्शन भी दिल ली World Children's Day is celebrated on which date, दानसरी आप्शन सी, 20 November National Children's Day 14th November को और International Children's Day 20 November को मना जाता है आप इसमें confused मत होना, काफी important question है What is the name of Haveri Railway Station which is renamed recently, दानसरी आप्शन सी, महादेव वपा, मैलारा Railway Station Karnatak Government ने Haveri Railway Station कराम बदल कर, महादेव वपा, मैलारा Railway Station कर दिया है ठीक है, काफी important question है Recently, Fagwara Mega Food Park was inaugurated in which state दानसरी आप्शन भी पंजाब Diogo Maradona passed away, he was related to which sports, दानसरी आप्शन भी फुटबॉल ठीक है, और यह Argentina के लिए, फुटबॉल खेलते थे, यह बीचीज आप लोग धार में रखेगा Which nation launched world first 6G experiment satellite, दानसरी आप्शन सी, China Who has been recognized as world youngest author by international book of records, दानसरी आप्शन D, Abhijita Gupta Well diabetes day is being observed on November 14, what was the theme of this year, दानसरी आप्शन B, the nurse and diabetes Sitmax naval exercise was held between which country, दानसरी आप्शन B, India, Thailand and Singapore Sitmax naval exercise भारत, Thailand and Singapore के बीच में होता है, और यह इस बार अन्दमान में किया गया, काफी important Recently which state government promulgated an ordinance to ban the online games, दानसरी आप्शन C, Tamil Nadu Who has been honored with Bharat Ratna Dr. Ambedkar Award 2020, दानसरी आप्शन E, Richa Chaddha Who become the brand ambassador of Pagarbhuk, दानसरी आप्शन C, Akshay Kumar Which country recently test fired Sirkun Hypersonic Crisp Missile, दानसरी आप्शन C, Russia Which company will launch Libra Cryptocurrency in 2021, दानसरी आप्शन B, Facebook Kothur Elephant Rehabilitation Center is said to become largest care center in the world, where it located, the answer is option D, Thiru Anantapuram IRCTC is going to start Bharat Darshan Dakshin Bharat Yatra, what is the theme of this yatra, the answer is option C, show India to Indians Who will set up global center on traditional medicine in which country, दानसरी आप्शन B, India World Health Organization भारत में global traditional medicine center बनाएगा, ठीके, काफे important question है Reserve Bank of India has imposed a penalty of Rs. 1 crore, on which bank, दानसरी आप्शन E, Punjab National Bank Which country with India to develop Shahatud Dam, the answer is option A, Afghanistan According to World University Ranking 2021, which institute has become top institute of India, the answer is option C, IIT Bombay Who has been conferred with Tata Literature Lifetime Achievement Award, the answer is option A, Ruskin Bond When is National Milk Day celebrated, the answer is option C, 26 November पर इस session का मारा last question है, Who is the author of book named, The Commonwealth of Cricket, the answer is option A, Ramachandra Guha तो यहाँ पर हमारे November month के current affairs के most important 100 questions complete होते है I hope आपने session को ध्यान से देखा होगा, आप इसको जरूर revise कर लेना, सभी questions आपके exam के लिए काफे ज़ादा important है अगर आपको session अच्छा लगा हो तो please video को like कर देना, channel को subscribe कर लेना और video को अपने friends के साथ में share कर देना, okay, thank you